मुझफर नगर में किसानों की महा पंचायत के दुरान परशिध टीवी एंकर चित्रा त्रिपाटी को विरोध का सामना करना पड़ा इस घटना का एक वीडियो भी शोशन मीडिया पर बहुत तेजी से वाइरल हो रहा है वैरल होरे इस वीडियो के अनुसार भीड दुवारा एंकर चित्रा त्रिपाटी और कैमरा मैन का घहराव किया जाता है जब एंकर वहां से निकलती है तो पीछे कुछ लोग भी चलने लगते हैं इनके हाथ में किसान संगठनों के जंडे भी दिखाई दे रहे हैं आगे चल रही चित्रा त्रिपाटी के साथ एक किसान की जड़ब भी होती है इस घटना के वीडियो सामने आने के बाद कई मीडिया संगठनों से जुड़े पत्रकारों ने अपनी परतिकिरिया रखी टोशल मीडिया पर चौधरी साहब नाम के यूजर ने चित्रा त्रिपाटी के उस ट्वीट की याद दिलाई जब किसानों के खलाब बड़ी संक्या में सुरक्षा बलो को तनात किया गया था यूजर ने लिखा कि उस रात को याद कीजे जब आप घाजीपूर बोडर पर किसान आंदोलन की आखरी रात बता रही थी वही डॉक्टर चोहान 11 नाम करके एक यूजर ने वीडियो को शेयर करते वे लिखा कि सामूहिक छेड़चाट बहादुरी नहीं है संग कुलिया नाम के यूजर ने लिखा कि चितरातरी पार्टी के साथ जो हुआ वो दुखद है लेकिन शायद वो इस बात को समझे कि अपने स्टूडियो में बैट कर किसानों को देशद्रोई बताना कितना आसान है उन्होंने कहा कि किसी पार्टी का परवक्ता बनना आसान है लेकिन आम इंसान बनना उतना ही मुश्किल है दूसरी तरफ परमोग के 1523-0523 नाम के यूजर चितरातरी पार्टी की बाहदुरी की तारीफ करते वे लिखा कि किसानों के विरोध के बावजूद इवेंट को कबर करना वागई बाहदूरी है वही केंदर के तीन नए क्रीशी कानूनों के विरोध में रविवार सुबा अलग-अलग राज्यों के किसान मुझफर मगर के राजकिया इंटर कॉलिस के मैदान में होने वाली किसान महापंचायद के लिए बड़ी संख्या में पहुँचे थे अगले साल की सुर्वात में उत्तर परदेश में होने वाले विधानसबाद चुनाओं को देखते हुए इस आयोजन को महत्पुन माना जा रहा है लेकिन देखने वाली बात होगी कि इस महा पंचायज से 2022 के विधानसबाद चुनों में उत्तर परदेश में कितना आसर करता है इस पर हमारी रहेगी पूरी रज़र ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं Bureau Report, National India News वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करे, कमेंट करे, शेयर करे और हाँ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भुले ताकि देश विदेश को जुड़ी ख़बरे आप मिर्श न करे क्योंकि करोना काल में दो गस दूरी, मास्क है जरूरी नमस्कार